Next question, next question says 2012 का सवाल है। It says which one of the following plots represents the variation of gravitational field on a particle with distance r, uh, due to thin spherical shell of radius r and r is measured from center of spherical shell. ना बहुत ही सिंपल सवाल है, इसको क्ला-, इसको क्लास में हम डिराइव करते हैं और मैं अपने हर स्टूडेंट को कहता हूँ कि इसको और रिजल्ट को आपने ध्यान देना है कि एग्जैक्टली सेम रिजल्ट आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक के चैप्टर में भी आता है, राइट। सो हम ये कहते हैं कि ये जो आपका थिन spherical shell है, इस बार आपका, अ, मास अंदर नहीं भरा हुआ है, ये आपका स-, जैसे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी इसकी बात करते हैं, हॉलो कंडक्टिंग या, अ, सॉलिड कंडक्टिंग, अ, या फिर आपका, अ, सॉलिड या हॉलो नॉन कंडक्टिंग मटेरियल है। उस वाले केस में आपका सा-, जो सारा चार्ज है वो सिर्फ सरफेस पे है। इस वाले केस में सारा मास जो है, बिकॉज ये आपका थिन शेल है, सारा मास सिर्फ थिन शेल इस सरफेस पे है, अंदर आपका मास नहीं है। सो नाउ यहाँ पे जब हम आर को वेरी करेंगे, आर पहले इनसाइड है उसके बाद आउटसाइड, इसको जब हम यहाँ प्लॉट करेंगे तो क्योंकि अंदर मास नहीं है तो आपके जी की वैल्यू इनसाइड ज़ीरो होएगी और आपकी, अ, इलेक्ट्रिकल फील्ड, अ, इलेक्ट्रोस्टैटिक के चैप्टर में, ग्रेविटेशन के चैक-, अ, चैप्टर में gravitational field इनसाइड ज़ीरो होएगी और उसके बाहर वन बाई आर स्क्वायर से, अ, वेरी करेगी। सो इसका variation proportional to one by R square होएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम ये कह सकते हैं कि option number B would be the right choice.